Hey viewers, this is Shalini, welcome back to Shine Red Classes. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। डेली बेसिस पे मेरे साथ जुड़ जाइए। हर एक सब्जेक्ट की क्लास ले रही हूँ, कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिसकी शुरुआत मैंने अभी तक नहीं करी है। सारे सब्जेक्ट की मैंने शुरुआत कर दी है। एक ही क्लास हुई होगी, लेकिन सब कुछ मैंने टाइम से सिलेबस के अकॉर्डिंग पॉइंट वाइज मैंने हर चीज़ को पॉइंट करते हुए अच्छी से एक स्पेसिफिक नोट बनाकर आपको कोशिश की है कि आपको चीज़ें मैं वही दे सकूँ जो आपके एग्ज़ाम से रिलेवेंट है। हम यहाँ पर नोट्स में उन्हीं चीज़ों को लेते हुए चलेंगे जिससे क्वेश्चंस आ सकते हैं TET, super TET, DElEd, set, ctet में। और एक बात ये कहना चाहूँगी, आपके जितने सिलेबस के ओरिएंटेड टॉपिक है वो तो मैं आपको कवर करवाऊँगी, जो उससे रिलेवेंट है वो भी मैं आपको देने की पूरी कोशिश इसलिए करूँगी ताकि क्वेश्चंस आपके अगर आते हैं तो कोई भी टॉपिक आपका छूटने ना पाए। ठीक है, मेरा यही मोटिव है। मैं उम्मीद आप सबसे कर सकती हूँ कि आप भी मेरे साथ डेली क्लासेस ले रहे होंगे, नोट्स को प्रॉपर तरीके से बनाते हुए चलिए। आज की इस क्लास में हम यहाँ पर प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास की जो आपका दूसरा पेपर है पचास नंबर का, उसकी दूसरी क्लास करने चल रहे हैं। एक क्लास हमने इसकी कर दी है, सिलेबस आपको मैंने शेयर कर दिया है। ठीक है, आप शालिनी डेलेड के साथ बने हुए हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल आप बोलें, कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए देखते हैं आज की किस क्लास में हम क्या क्या टॉपिक को कंडक्ट करेंगे। ठीक है, चलिए ये रहा हमारा पहला चैप्टर जो हम पढ़ रहे थे, प्रारंभिक शिक्षा हेतु प्रावधान एवं प्रतिबद्धताएं, provision and commitment for the elementary education. ये हमारे पहले चैप्टर का नाम था। हमने काफ़ी चीज़ें देखी थी। लास्ट टॉपिक जो हमने पढ़ा था, बाल अधिकार के जो नियम थे, उनके जो मुख्य बिंदु थे, वहाँ तक हमने कवर किया था। अब हम आज की इस क्लास में जो दूसरी क्लास है, नेक्स्ट टॉपिक को कवर करेंगे जो उसके आगे है। अब चलिए देखते हैं, कुछ बातें जानना ज़रूरी है। आपका ये जो टॉपिक है आपके सिलेबस में नहीं दिया गया है, मैंने इसको लिया हुआ है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लिया इसलिए। टेट में, सुपर टेट में और ctet में आपका बहुत सारा क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से, और क्योंकि आपको यूपी टेट देना है, ठीक है, आपको यूपी टेट का पेपर देना है उत्तर प्रदेश का, इसलिए ये आपका जो टॉपिक है ये आपको समझना बहुत ज़रूरी, इसीलिए मैंने आपको लिया है और ये इसी सेमेस्टर में आपको पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या है यह टॉपिक। आपका टॉपिक यहाँ पर है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कहाँ की यूपी की जो गवर्नमेंट है उसके थ्रू एजुकेशन के लिए जो सार्वजनिकरण के लिए बाल अधिकार की घोषणा की गई है, उन टॉपिक्स को हमको जानना है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या-क्या चीज़ें कही हुई हैं। ठीक है, चलिए पहली बात, राज्य परियोजना कार्यालय उत्तर प्रदेश द्वारा सभी के लिए शिक्षा परियोजना तथा बेसिक शिक्षा निर्देशक उत्तर प्रदेश द्वारा शिक्षा के सार्वजनिकरण हेतु बाल अधिकारों की घोषणा निम्नलिखित है। अब हम एक एक पॉइंट को अच्छे से समझते हुए चलेंगे, कोई भी जल्दीबाजी नहीं करेगा। आज की ये क्लास बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आपको आपने जो चीज़ें पढ़ी हैं आज आपको कुछ नई चीज़ें मैं आपको देने की पूरी कोशिश करूंगी और फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, ताकि अगर क्वेश्चन आता है तो आपका एक भी पॉइंट मिस ना हो। ठीक है, चलिए देखते हैं। पहला पॉइंट, छः से चौदह वर्ष, सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के जो बच्चे हैं तक की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना। फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन आपने पहले भी पढ़ा है और अभी भी आप पढ़ रहे हैं। सभी को शिक्षा देना एक पहली बात जो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से कही गई, केंद्र की तरफ से भी कही गई है। ठीक है, दूसरा, कक्षा क्लास वन टू एट तक के सभी बच्चों को, सभी जितने भी बच्चे हैं उनको निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें देना। एक से लेके आठ तक के जो बच्चे हैं उन सभी को फ्री में बुक्स प्रोवाइड करना। ठीक है, आपको एक बात यहाँ पे और पता चलती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, प्राथमिक विद्यालय में सभी बच्चों को प्रतिदिन मध्याह्न भोजन की व्यवस्था करना। आप टीचिंग करने गए थे, क्यों? बहुत सारे बच्चे टीचिंग करने गए थे, तो वहाँ पे बारह बजे लंच होता था ना, दाल रोटी मिलती है, सोयाबीन की सब्जी और पराठा भी मिलता है, दाल चावल मिलता है, दूध भी एक दो दिन मिल जाता है, बीच में खिचड़ी मिलती है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ठीक है, मैंने भी गया, मैं भी टीचिंग जब करने गई थी तो ये सारी चीज़ें मैंने भी फर्स्ट टाइम लाइफ में ऑब्जर्व की है। ठीक है, देखिए यहाँ पे कहा गया है कि प्राथमिक विद्यालय में सभी बच्चों को प्रतिदिन मध्याह्न भोजन की व्यवस्था कराना, व्यवस्था देना। तीसरा पॉइंट, ये सारी चीज़ें सरकार निर्धारित की हुई है कि यार ये ये काम होना चाहिए, ऐसे ऐसे होना चाहिए इतने से वर्ष के बच्चों को लेके, क्योंकि इनको क्या करना है, ये चीज़ें ये प्रोवाइड इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि विकास करना है इनको, हर एक बच्चे का विकास कर, क्योंकि आज का जो बच्चा है वो कल का भविष्य बनेगा। यही सब रीज़न को, यही सब मुद्दों को ध्यान में रखते हुए सारे प्रावधान बनाए गए हैं और उत्तर प्रदेश सरकार ने, हर एक सरकार अपने राज्य के लिए विशेष चीज़ें करती है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, क्वालिटीफुल एजुकेशन। ठीक है, शिक्षा प्रदान करने के लिए प्रत्येक विद्यालय शिक्षक वर्ग, वर्ग और दो शिक्षा मित्रों की तैनाती करना। जो प्राइमरी विद्यालय है वहाँ पे आपको अगर चाहिए कि आपकी जो एजुकेशन, जो यहाँ पे बात सुनने में आती है कि होता कुछ नहीं है, ठीक है, कोई बच्चा प्राइमरी में पढ़ने जाना नहीं चाहता है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो सुविधा प्राइवेट स्कूल में मिलती है वहाँ पे वो चीज़ नहीं मिलती है। दोनों में बहुत फ़र्क है, सब कुछ फ्री रहता है लेकिन वो चीज़ नहीं मिलती है जो बच्चा वहाँ सीखने जाता है। आप खुद देख कर आए होंगे इस चीज़ को। तो यही चीज़ यहाँ पर कही जा रही, सारी चीज़ें गुणवत्ता पे है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए हर एक विद्यालय, प्रत्येक विद्यालय, ईच स्कूल, शिक्षक वर्ग जो टीचर हैं वो और दो शिक्षा मित्र की तैनाती करना ज़रूरी है, आवश्यक है। ठीक है, ताकि ये सभी सपोर्ट कर सके या अगर कोई टीचर एब्सेंट है तो शिक्षा मित्र क्लास ले सके, इन सब लिए हेल्प मिल सके एक प्रकार से, इसलिए। ठीक है, देखिए फिफ्थ पॉइंट, शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े विकास खंड में कक्षा एक से लेके पाँच तक सभी बालिकाओं को निःशुल्क यूनिफॉर्म देना। जो शैक्षिक दृष्टि से एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देख रहे हैं तो जो पिछड़े विकास खंड हैं, जो पिछड़े जाति के लोग हैं और तमाम चीज़ें जो दी हैं, जो थोड़े निम्न वर्ग के लोग हैं, एक से पाँच तक की जो बच्चे उनके सभी बच्चों को तो यूनिफॉर्म देने की बात कही गई है, ठीक है। जैसे कि रिजर्व कोटा होता है बहुत सारी चीज़ों के लिए, वही वही मुद्दा यहाँ पर भी है कि बालिकाओं को निःशुल्क यूनिफॉर्म देना, ठीक है। अब तो सबको मिल रहा है, सभी बच्चों को, चाहे वो गर्ल हो या बॉय हो, सबको मिल रहा है। लेकिन ये चीज़ कही गई थी पहले स्पेशलाइजेशन, पहले जब ये चीज़ें नहीं बराबर इक्वलिटी के रूप में थी तो गर्ल्स को ज़्यादा प्रिविलेज दिया जाता था इन कंपैरिजन टू बॉयज़, और आज भी दिया जाता है, ठीक है। लेडीज़ फर्स्ट इसीलिए कहा जाता है, ठीक। आगे चलिए, फिलहाल कोई बात नहीं, अब तो सब बराबर ही है। सिक्स्थ यहाँ पर क्या है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति और जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्ग के बालक बालिकाओं की कक्षा एक से पाँच तक तीन सौ रुपये और कक्षा से छः से आठ तक चार सौ अस्सी वार्षिक छात्रवृत्ति की व्यवस्था की गई है। सरकारी स्कूलों में भी जो अनुसूचित जाति एस टी एस टी वाले जो लोग हैं, जो उन उस वर्ग के जो कैटेगरी के बच्चे उनमें आते हैं, एक से लेकर पाँच तक लड़का हो या लड़की उसको तीन सौ रुपये का स्कॉलरशिप मिलेगा और जो बच्चा छः से आठ तक का होगा उसको चार सौ अस्सी रुपये का स्कॉलरशिप मिलेगा। आप बात को समझ रहे हैं, एक से लेकर पाँच तक तीन सौ रुपये का मिलेगा और छः से आठ तक चार सौ अस्सी रुपये की छात्रवृत्ति मिलेगी। ये आपको सुपर टेट में पूछेगा, ध्यान रखिएगा, पॉइंट कर लीजिएगा, पूछा गया है रुपए तक की बात है, जान लीजिएगा। आपसे ये वार्षिक छात्रवृत्ति का रेट पूछ लेता है, ठीक है। सातवां, अनुदान के रूप में पाँच हज़ार वार्षिक व्यवस्था जो विद्यालय के रखरखाव के लिए सरकार की तरफ से अनुदान दिया जाता है, या जो राजनेता होते हैं और जो बहुत सारे जो बड़े-बड़े लोग होते हैं, खूब रिहा जो बहुत ज़्यादा पैसे वाले लोग होते हैं, वो अनुदान भी देते हैं। मंत्री मिनिस्टर और जो तमाम लोग आते हैं वो अनुदान देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो अनुदान की बात, यहाँ पे स्पेसिफिक बात कोई नहीं कही गई, वैसे राज्य की बात चल रही है तो ये सरकार की तरफ से जो अनुदान दिया जा रहा है उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। और आपसे ये बात कही जा रही है कि पाँच हज़ार रुपये सालाना उनको मिलता है विद्यालय की मेंटेनेंस के लिए, स्कूल के रख रखाव के लिए, झाड़ू है और चौक है, डस्टर है, कपड़ा है, पंखे का बिजली का बिल है और सफाई के लिए फिनाइल वगैरह है, ये सारी चीज़ों का सब मेंटेनेंस, खाना पीना का भी अलग से कोटा रहता है, रिजर्व कितना मिलेगा, राशन इतना, ये चीज़ इतना, ये चीज़, तो तमाम चीज़ें हैं। और पेंट करवाना, सब कुछ देखना, रख रखाव सब आ जाता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के लिए है। देखते हैं नेक्स्ट यहाँ पर है आठवां पॉइंट, विद्यालय विकास अनुदान के रूप में 2000 वार्षिक। ये विकालय विद्यालय का जो विकास है वहाँ पे रख रखाव और विद्यालय विकास दोनों में फ़र्क है। जैसे एजुकेशन सिस्टम में कुछ चेंजेस ले आना, बाहर से नया टीएलएम खरीद के लेके आना, ठीक है, उनको जो है कोई पार्क वगैरह ले जाना, तमाम चीज़ें अलग अलग जगह पे, मतलब पूरी किसी भी तरीके से अगर आप जो सरकार की तरफ से मिल रहा है उसके अलावा आप कोई चीज़ देना चाहते हैं, सिखाना चाहते हैं, उसमें इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, तो 2000 रुपये उसके लिए दिया जाता है, ठीक है। नौवां पॉइंट, विद्यालय के प्रबंधक में ग्राम शिक्षा समिति, जनप्रतिनिधियों प्रतिनिधियों एवं अभिभावकों की सहमति के माध्यम से कराना होगा। विद्यालय के जो प्रबंधक हैं वो ग्राम शिक्षा समिति वगैरह बनती है, जन प्रतिनिधित्व भी किया जाता है, अभिभावक की भी सहमति रहती है। सारे से कोई चेंज ले आना है, कुछ करवाना है या कोई चीज़ बतानी करनी, तो सबकी सहमति से सबके साथ बातों को साझा करके कोई भी चीज़ का कोई भी काम है या कोई चीज़ें हैं तो उसका प्रबंधन किया जाएगा, मैनेजमेंट किया जाएगा, सबकी सलामती उसमें ज़रूर इन्वॉल्व रहेगी, ठीक है। और समितियाँ भी बनाई जाती हैं इन सब में सुधार करने के लिए, इन सब की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए, आगे विकास करने के लिए सरकार बहुत कुछ करती है। प्राइमरी स्कूल के लिए बहुत सारी चीज़ें, पैसे बहुत आते हैं, जहाँ भी सरकारी चीज़ें रहती हैं वहाँ पर बहुत स्कूल हो, सरकारी स्टेडियम हो, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। आपको जितना भी जहाँ पे बच्चों के विकास से जुड़ी वहाँ पे राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, दोनों अपना इक्वलिटी के रूप में अपना पैसा देती है, लगाती, खर्च करती है। वो वहाँ पे ना हो बात की बात, लेकिन सरकार इस चीज़ को प्रोवाइड हमेशा करती है, ठीक है। आगे चलते हैं। मैंने आपसे टोटल 9 पॉइंट को शेयर किया है, ध्यान से रखिएगा, कोई गलती कोई भी नहीं करेगा। अगर प्रश्न आपसे आता है और अपनी अवेयरनेस के लिए ये सब बातें जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं पता थी, जब मैंने इस चीज़ को किया तब मुझे पता चला कि हाँ ये चीज़ें ऐसे हुआ करती हैं, ऐसे ऐसे रूल रेगुलेशंस हैं, फॉलो हो या ना हो बात की बात है, लेकिन गवर्नमेंट क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड करती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। आपके सामने आज का दूसरा बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आज की ये क्लास बहुत अच्छी होगी अगर आप सब इसको लास्ट तक देखेंगे और समझने की पूरी कोशिश करेंगे। ये मत समझिए कि सिर्फ deled देना है, आपको इसको अवेयरनेस के तौर पर बहुत सारे अलग एग्जाम में भी आपसे पूछा जाएगा और टेट सुपर टेट में आता है। मेरी बात को मान लीजिए कि आपके क्वेश्चंस अराइज हो जाएंगे और काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है राष्ट्रीय बाल नीति, national children policy. अब आपको यह भी समझना बहुत ज़रूरी, इसीलिए मैंने कहा था कि जो दूसरा 50 नंबर वाला पेपर है, पहला और दूसरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मज़ेदार है अगर आप उसको इंटरेस्ट के साथ और अवेयरनेस के लिए जानेंगे कि हाँ अच्छा ये चीज़ें होती हैं, तब आपको एक नए चैलेंज के रूप में मिलेगा, ठीक है। चलिए भारत में राष्ट्रीय बाल नीति, भारत में, इंडिया में राष्ट्रीय बाल नीति 22 अगस्त 1974 को स्वीकार की गई। कब की गई? डेट याद रखिएगा, 22 अगस्त 1974। आज़ादी के कितने साल बाद की गई? आपको यहाँ पे दिख रहा है, आज़ाद हो गया हमारा इंडिया, उसके बाद ये सारी चीज़ें लाई गई, हर एक पॉलिसी को बनाया गया, हर एक पॉलिसी के सारे जितने उनके मैनुस्क्रिप्ट होते हैं सब चीज़ों को लिखा गया, बताया गया ये ये दायित्व है, ये संरक्षण है, ये चीज़ें होनी चाहिए। किसने किया? सरकार ने किया, जिसमें राज्य का उत्तरदायित्व, राज्य की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, माना गया कि वह जन्म पूर्व और पश्चात, जन्म से पैदा होने से पहले, धरती पर आने से पहले और उसके बाद जितने भी बच्चे बच्चियों के विकास हेतु पर्याप्त एवं समुचित सेवाएं उपलब्ध कराए। ये सरकार, केंद्र और राज्य दोनों का उत्तरदायित्व होता है कि कोई बच्चा अगर गर्भ में है तब, गर्भ में है तब और जब वो आ रहा है, मतलब जिसका जन्म हो जा रहा है, तो कोई लड़का हो या लड़की हो, उसके विकास के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए जितनी भी सेवाएं उपलब्ध करा सकते हैं, हर वो सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी, कराई जा रही हैं। तो ये नीति, राष्ट्रीय बाल नीति आई कब? 22 अगस्त 1974। आपसे ऑब्जेक्टिव प्रश्न यही अराइज हो जाएगा, राष्ट्रीय बाल नीति भारत में कब स्वीकार की गई? तो आप राइट आंसर बताएंगे 22 अगस्त 1974। करेक्ट है, नो डाउट। आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है, कुछ चीज़ों को इंटरेस्ट के साथ और समझते हुए चलिए, आपको चीज़ें अच्छी लगेंगी। इस नीति का उद्देश्य, हर एक चीज़ का, हर एक पॉलिसी का कोई ऑब्जेक्टिव और एम ज़रूर होता है। इस नीति का एम है कि देश का हर बच्चा, देश का प्रत्येक बच्चा, पूरी कंट्री का ईच बच्चा, ईच चिल्ड्रन, बच्चा हो बच्ची हो कुछ भी हो, के समग्रतापूर्ण विकास को सुनिश्चित करने के लिए राज्य की वचनबद्धता को दर्शाती है यह पॉलिसी। इसलिए बनाई जाती है कि कोई बात अगर लिखित दस्तावेज में दे दी गई है या जियो गवर्नमेंट ऑर्डर पास कर दिया गया है, तो उनकी जो वचनबद्धता है, जो बात कही गई है ना, इसीलिए कहा जाता है कि प्राण जाए पर वचन न जाए, बात की वैल्यू होती है। जब सरकार हमारी को, जो हमारी सरकार है वो कोई बात अगर दस्तावेज में दे दी है तो उस पर उसको खड़ा उतरना उसके दायित्व है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब इनमें कुछ बातें हैं वह समझते हुए चलते हैं। पहली बात, बच्चों को देश की सबसे महत्वपूर्ण संपत्ति मानते हुए, बच्चे जो बच्चे हैं हमारे इंडिया में, हमारे देश में, उनको सबसे महत्वपूर्ण संपत्ति, सबसे महत्वपूर्ण पावर, सबसे महत्वपूर्ण एसेट, ठीक है, संपत्ति को एसेट कहते हैं, एसेट संपत्ति मानते हुए मानते हुए राष्ट्रीय बाल नीति उन्नीस के अंतर्गत उसके इंक्लूडेड बच्चों का संपूर्ण शारीरिक, फिजिकल, सामाजिक, सोशल, मानसिक, मेंटल विकास सुनिश्चित करने तथा जन्म से पहले और बाद के विकास की अवधि के दौरान बच्चों को पर्याप्त सेवाएं प्रदान करने का संकल्प लिया गया है। जो पॉलिसी बनाई गई उस पॉलिसी में मैनिफेस्टो लाया गया है। बात कही गई है एक ये बात कि जो बच्चा जन्म ले रहा है और जन्म लेने वाला है, मतलब जो बच्चा आया है दुनिया में, जो नहीं आया, जो आने वाला है, दोनों का विकास ध्यान में रखते हुए शारीरिक हो, मानसिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो, जितनी भी व्यवस्थाएं दे सकते हैं, एक पर्याप्त सेवाएं प्रदान करने का संकल्प लिया गया है, रेजोल्यूशन लिया गया है कि हम ऐसा करेंगे और ऐसा हमारे राज्य में होना चाहिए। किस पॉलिसी के अकॉर्डिंग? राष्ट्रीय बाल नीति, बाल नीति 1974 के अकॉर्डिंग उसमें यह बात कही गई है। दूसरा, बालक जब तक जीवन यापन में सक्षम ना हो जाए, जब तक वो अपनी लाइफ को स्टेबिलिटी के साथ स्वीकार ना कर ले, वो स्टेबल ना हो जाए, वो मैच्योर ना हो जाए, इंडिपेंडेंट ना हो जाए, उन्हें उनके माता पिता से अलग नहीं किया जा सकता। कोई राइट नहीं है कि किसी बच्चे को उसके पेरेंट्स से अलग कर दीजिए, किसी को भी ये राइट नहीं दिया गया है, ठीक है। दूसरी बात, तीसरी पॉइंट, छः से चौदह वर्ष आयु के जो बच्चे हैं, बालक को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए राज्य को समयबद्ध कार्यक्रम तैयार करना चाहिए। छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनको आप जो फ्री कंपलसरी एजुकेशन की बात कह रहे हैं, उसके लिए राज्य को अलग अलग टाइम इंटरवल पर बहुत सारे कार्यक्रम को तैयार करना चाहिए कि ये चीज़ें करवानी चाहिए, ये विंटर का वेकेशन है, समर का वेकेशन है, विंटर कार्निवल्स है, समर कार्निवल्स है और बहुत सारी चीज़ें उनके लिए प्रोग्राम्स करवाइए, ठीक है। पंद्रह अगस्त पे, छब्बीस जनवरी पे उनके लिए फंक्शन ऑर्गेनाइज करवाइए, उनको सीखने को लिए बहुत सारी चीज़ें करनी चाहिए, कार्यक्रम को तैयार करना, लेकिन हाँ समयबद्धता, समय का ध्यान रखते हुए करना चाहिए, ठीक। तीन पॉइंट हो गया। फोर्थ देखिए, बालकों में पोषक तत्व की कमी को दूर करने के लिए राज्य द्वारा पोषाहार कार्यक्रम चलाया जाना चाहिए। बच्चों में जो पोषण की कमी है, उनको सही से खाना नहीं मिलता है, गरीब होने के नाते बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, आर्थिक स्थिति से मजबूत ना होने के बाद उनको दाल चावल जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो भी नहीं नसीब होती है बहुत जगह। तो वही बात यहाँ पे कह रही है, कही जा रही है कि प्राइमरी स्कूल में बच्चों को खाना भी दिया जाता है। बहुत सारे बच्चे, आप पढ़ाई वहाँ पे आइए, पढ़िए, रहिए और उनको खाना भी दिया जाता है, कितने भी बच्चे रहते हैं। तो ये सारी जिम्मेदारी सरकार समझ रही है कि हाँ इसका भी अभाव है, तो हम इसकी भी कमी को दूर करने के लिए उनको पोषाहार कार्यक्रम चलाएंगे और उनको खाना भी प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि स्वस्थ मस्तिष्क में ही सारा विकास होता है, ठीक है। अगर आप स्वस्थ हैं, आप हेल्दी हैं, तो आपसे धनी कोई नहीं। इसीलिए पोषण आहार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है, तो सरकार ये भी देती है। फिफ्थ देखिए, जो बालक अनौपचारिक शिक्षा प्राप्त करने में सक्षम नहीं है, राज्य उनको शिक्षा प्रदान करने के वैकल्पिक साधन देती है। शिक्षा दो प्रकार की, आप मेनली मोटा मोटा तौर पर, ठीक है, है तो तीन प्रकार, लेकिन मेनली दो, फॉर्मल और अनफॉर्मल लोग बोलते हैं, औपचारिक अनौपचारिक। औपचारिक शिक्षा जो स्कूल में आप जाकर टीचर के साथ वे वहाँ पे सीख रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे जो औपचारिक नहीं जा पा रहे किसी कारणवश और अनौपचारिक भी नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए भी राज्य सरकार वैकल्पिक व्यवस्था का पूरा प्रावधान करने की पूरी कोशिश में रहती है कि उनको इसका भी आपको मतलब अगर आप वहाँ नहीं जा पा रहे हो, औपचारिक शिक्षा नहीं दे, कम से कम अनौपचारिक तो आप कर ही पाओ, इनका भी आपको पूरी तरीके से वैकल्पिक व्यवस्था देती है, ठीक है। सिक्स देखिए, बालक यदि चौदह वर्ष की आयु से कम का है, अगर कोई बच्चा है वो चौदह साल से कम है, तो राज्य स्टेट उसे जोखिमपूर्ण उत्पादक कार्य में लगाने की अनुमति नहीं देता है। अगर जैसे कोई सार्वजनिक काम हो रहा है, ठीक है, जिसमें सबको सहमति दे के काम करना है, वैसे कहा गया है कि मतलब जो छोटे बच्चे हैं उनको बाल श्रम की जो बात कही गई है उन्हें बच्चों को नहीं लिया जाता है, ठीक है, लेकिन अगर कोई सार्वजनिक काम हो रहा है तो उसमें उनको इन्वॉल्व कर लिया जाता है, जो कहीं का विकास करना हो या कोई निर्माण करवाना हो वैसा। लेकिन अगर उनको कहिए कि काम में लगवाया जाए तो इसका कोई अनुमति नहीं दी, इसका कोई राइट या कोई अलाउंस नहीं किया गया है सरकार की तरफ से। अगर कोई करता है तो उसको दंड भी दिया जाता है, ठीक है। सिक्स पॉइंट हो गया, चलिए आगे देखते हैं। सातवां देखिए क्या है, राज्य प्रतिभा संपन्न बच्चों का पता लगाने, जो प्रतिभा से पूर्ण बच्चे हैं उनके अंदर कोई होता है ना, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके अंदर एक अलग सा हुनर रहता है, ठीक है, प्रोत्साहन देने तथा सहायता प्रदान करने के लिए विशेष कार्यक्रम संचालित कर सकते हैं। आप उनके लिए एक्सपेरिमेंट करवाइए, आप उनके लिए एग्जीबिशन लगवा दीजिए गांव-गांव में, तो बच्चों को मतलब फैला दीजिए कि ऐसा ऐसा होने वाला है, तो ये कैंप लगेगा यहाँ पे, आप सब लोग लेके अपना आइएगा, तो उस वहाँ पे जाइए और उनका सामान खरीदिए, बहुत सारी चीज़ें करिए, उनको मोटिवेट करिए। तो ऐसे कार्यक्रम आप करेंगे, ये सारे कार्यक्रम सरकार करवाती है गांव-गांव जाकर, तो ये सारी चीज़ों से क्या होता है, उनके अंदर मोटिवेशन बढ़ता है, वो उस चीज़ को करने लगते हैं, उनको सहायता मिलती है, चार लोगों से बात करने का उनको मौका मिलता है। ये सारी चीज़ें उनके विकास में आगे बढ़ने के लिए उनको मदद करती हैं, प्रोत्साहन देती हैं, ठीक है। एट्थ देखिए, राज्य को बच्चों को मादक पदार्थ के सेवन और उत्पादन और व्यापार से बचाना चाहिए। राज्य ये बात कहता है कि बच्चों को पान, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, दारू और तमाम चीज़ जितने भी मादक पदार्थ हैं जो ये और सारी चीज़ें खाने पीने को आती हैं, उल्टी सीधी चीज़ें इधर उधर छोटे छोटे पैकेट्स में, तमाम चीज़ें जितनी भी चीज़ें हैं इनको इसके सेवन से बचाना चाहिए। इनको इसका व्यापार नहीं कर दे के झुग्गी झोपड़ियों में छोटे छोटे बच्चे जो हैं ये तंबाकू, बीड़ी, पान, सिगरेट तो ये सब बेचते रहते हैं। एक चाय का ठेला लगा लेंगे और ये सब बेचते हुए दिखते हैं, अक्सर दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं, सभी ने देखा होगा, ठीक है। खासकर बस स्टेशन पे और रेलवे स्टेशन के पास देखिए तो तो क्या है, पढ़ने के बजाय वो व्यापार कर रहे हैं, उनका कोई विकास होगा? जो जब जो एक छोटा सा बच्चा बेच रहा है, ठीक है, एक छोटा सा बच्चा गंदे काम कर रहा है, वो बेच रहा है वही चीज़, उसको तो खाने में कितनी देर लगेगी, एक को सेकंड नहीं लगेगा, वो तुरंत उस चीज़ को खा लेगा। जैसे भूख लगी या लगा अरे लाओ थोड़ा चखते हैं, वो तुरंत उस चीज़ को खा लेगा, कितनी देर लगेगी उसको चीज़ करने में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों से उनको बचाना चाहिए। सरकार हर चीज़ को सोच कर करती है। नाइन्थ देखिए, राज्य सरकार के द्वारा नाइन्थ पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, देखते हैं नाइन्थ पॉइंट में क्या बात कही जा रही है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि राज्य को विद्यालय में शारीरिक शिक्षा, खेल कूद, वैज्ञानिक, सामाजिक गतिविधि का प्रोत्साहन करना चाहिए। राज्य सरकार ये बात कहती है कि विद्यालय में शारीरिक खेल के लिए पीटी, आप देखो पीटी की भी क्लास होती है, वहाँ पे पीटी करवाई जाती है, ठीक है। आप उनको लंच में, रिसेस टाइम में उनको जो है आप खेल कूद करवाओ, उनको लैब वैब का तो फिलहाल लैब वैब तो नहीं रहती है प्राइमरी स्कूलों में, लेकिन जो साइंस वाइंस का टॉपिक है वो भी अच्छे से समझाओ, जो समाज की बातें हैं वो सारी गतिविधियों एक्टिविटी के थ्रू समझाओ, ये सारी चीज़ें। अब तो प्राइमरी स्कूल जो इंग्लिश मीडियम वाले बन रहे हैं उसमें तो पहली बात तो सबसे बेस्ट है कि कंप्यूटर ला दिया गया है। मैंने भी इसे तीन चार स्कूल देखे जो मुझे भी बहुत अच्छे लगे, काफ़ी बढ़िया लगे, और इस बार तो कुछ बच्चों की टीचिंग भी लगी हुई है। तो क्या हुआ है कि इंग्लिश मीडियम का यही सेम चीज़ इंग्लिश मीडियम में किया गया है, बाकायदे उनकी बिल्डिंग का स्ट्रक्चर भी काफ़ी बढ़िया बना हुआ है और उसमें कंप्यूटर को ले आ दिया गया है, जो कंप्यूटर नहीं है प्राइमरी स्कूलों में कंप्यूटर को ला दिया गया है। और उसमें क्या करते हैं कि बहुत सारे चीज़ें इक्विपमेंट के रूप में लाई गई है, नई नए टेलम्स को ऐड किया गया है ताकि बच्चों का जितना विकास सरकार की तरफ से किया जा सके उचित से उचित विकास किया जा सके, ठीक है। सरकार की ये सारी प्लानिंग हो रही है, सारी चीज़ें एग्जिस्ट कर रही हैं, सब धीरे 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 करके हर राज्य में फैल जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर देखिए दसवां पॉइंट क्या है, बालकों को शिक्षा इस प्रकार की हो कि वह जिससे जिससे बच्चों की समझ, उनमें शांति, उनमें सहिष्णुता की भावना का विकास कर सके। बालकों को आप ऐसी शिक्षा दो जिससे उनका पीसफुल माइंड हो, उनकी अंडरस्टैंडिंग पावर जो है उनके अंदर जो है डेवलप करे, सहिष्णुता की भावना भी उनके अंदर आए, सहयोग की भावना उनके अंदर आए, वो एक सही नागरिक बने, ठीक है। ये नहीं कि वो चोर उचक्के बने, गलत कामों में अपना हाथ फेर डालें। उनको आप सही डायरेक्शन में ले जाओ, सही दिशा निर्देश दो जिससे वो घर का, अपने परिवार का संचालन भी करें, अपनी जीविका को भी चलाएं और एक नागरिक, एक उचित नागरिक, एक सही नागरिक बनकर देश के लिए भी अपनी कुछ अगर नहीं कर पा रहे तो कम से कम इज्जत तो करें, वैल्यू तो करें, गलत काम तो ना करें, गलत काम को सपोर्ट तो ना करें। तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर देखते हैं इलेवेंथ पॉइंट, राज्य द्वारा प्रत्येक विद्यालय या अक्षम बालकों को विशेष उपचार, शिक्षा और संरक्षण का अधिकार प्रदान करना चाहिए। सरकार ये बात कही है कि हर एक विद्यालय को जो अक्षम बच्चे हैं, जो अनेबल बच्चे हैं, जो विकलांग हैं या बहुत सारी चीज़ों से उनके पास लैकनेस है, कमी है, वो हर चीज़ के लिए सक्षम नहीं है, तो उनके लिए उपचार की व्यवस्था होती है, उनको संरक्षण मिलने का पूरा अधिकार दिया गया है, ठीक है। ट्वेल्थ देखिए, विद्यालय में अनुशासन बच्चों को आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने वाला नहीं है। अनुशासन होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सेल्फ डिसिप्लिन होना ज़्यादा अच्छा होता है। अनुशासन बहुत ज़रूरी है घर में भी और बाहर भी, ठीक है। अनुशासित होना आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे बात कही जा रही है कि विद्यालय में अनुशासन एक लेवल तक हो, इतना ना हो कि उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुँचे, आप उनको मारो, उनको लज्जित करो, उनको स्कूल में, पूरे स्कूल में प्रेयर में खड़ा होकर बदनाम करो, उनको चिढ़ाओ, उनको मतलब डिमोटिवेट करो। तो ये कोई भी राइट किसी भी विद्यालय के प्रधानाध्यापक को कोई भी नहीं दिया गया है, ठीक है। अगर ऐसा कोई भी काम करता गाइडलाइन के अकॉर्डिंग, गाइडलाइन की जितनी चीज़ें दी उसके बगैर, उसके बताए कोई अगर कोई काम कुछ कर रहा है तो उसको दंड मिलेगा और जुर्माना अलग से भरना पड़ेगा। ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे एक पॉइंट और है आज के इस टॉपिक में, देखते हैं क्या है। राज्य को अनाथ बच्चों के कल्याण के लिए उपयुक्त प्रदान करना चाहिए, व्यवस्था प्रदान करनी चाहिए। अनाथालय बनाए गए, बहुत सारे बच्चे मेले में घूम जाते हैं वगैरह वगैरह, छोड़ दिए जाते हैं। अक्सर लड़कियां जो देखे मैंने भी अभी रिसेंट में ही कुछ टाइमों में, मतलब पहले नहीं, नहीं देखा था कभी, लेकिन लाइफ में फ़र्स्ट टाइम मैंने भी ऐसा देखा कि हॉस्पिटल है और प्राइवेट हॉस्पिटल था, early in the morning at seven A M, और नाली का जो ऊपर का कवरेज होता है बना रहता है ना ऊपर से ढकने के लिए, वहाँ पर एक मतलब बच्चों को छोड़ा गया था और पता चला वो लड़की थी। ऐसा मैंने दो तीन बार देखा, लोग हॉस्पिटल के बाहर छोड़ देते हैं। तो ये सारे बच्चे अनाथ हो जाते हैं, ठीक है। कोई बच्चा कहीं छूट गया वो अनाथ हो गया, किडनैप हो गया वो अनाथ हो गया, बहुत सारी चीज़ें। तो सरकार अनाथालय भी खोलती है। जो बच्चे विकलांग जन्म लेते हैं, किसी तरह से कुछ भी उनके अंदर कमियां हैं तो लोग उन्हें छोड़ देते हैं, तो वो सारे बच्चे अनाथालय में जाते हैं। अनाथालय उनको पूरा खर्चा उनका उठाता है, उनको शिक्षा दिलाता है, उनको कपड़े दिलाता है, खाना देता है, सारा विकास उनका करवाता है। तो ये सारी चीज़ सरकार इसका भी दायित्व अपने साथ लेकर चलती है, उसको भी वो नागरिक समझकर एक दायित्व निभाती है, ठीक है। तो ये सारी बातें थी जो मैंने आपको बताई, तेरह पॉइंट मैंने आपको समझाए हैं, ध्यान से समझते हुए चलिएगा। ऐसी ऐसी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। चलिए, मुझे उम्मीद है कि आज की ये क्लास आपके लिए बहुत ही अच्छी रही होगी, काफ़ी चीज़ें आपको समझने में आई होगी, नई चीज़ें भी मिली। इसलिए मैंने कहा था कि आज मैं आपकी ये क्लास लूँगी, क्योंकि मैंने नोट्स को जब प्रिपेयर किया तो मेरा तभी मन बन गया कि मैं पहले यही टॉपिक कवर करवाऊंगी जो इंटरेस्ट है, कुछ इंटरेस्ट पढ़िए, इंटरेस्ट के साथ चीज़ों को जानिए, तभी आपको मज़ा आएगा, ठीक है। चलिए, फिर यहाँ पे है बाल अधिकारों के संरक्षण से संबंधित संवैधानिक प्रावधान। कुछ और प्रावधान हैं, इनके बारे में जानेंगे। हमने शुरुआत में भी कुछ देखा था, अभी हम यहाँ पर कुछ और देखेंगे। आपके सिलेबस में दिया गया, इसीलिए मैंने ये लिया हुआ है। यहाँ पे बात है, पहला अनुच्छेद है तेईस, आर्टिकल तेईस के अकॉर्डिंग क्या बातें कही गई हैं यह समझते हैं। चलिए, आर्टिकल तेईस के अकॉर्डिंग बात कही गई है कि मनुष्य के क्रय विक्रय और बेगार पर रोक है। जो लोगों को, जो बच्चों को बेच दिया जाता है उनकी किडनी के लिए, उनके गुर्दे के लिए, उनके लीवर के लिए। आप देखिए बच्चों को, बच्चों का किडनैप जो होता है, उनका हार्ट निकाल लेंगे, उनका किडनी निकाल लेंगे, वगैरह वगैरह चीज़ें बेच देंगे। तो यहाँ पे बात कही जा रही है कि मनुष्य के जो क्रय विक्रय की बात है वो अनुच्छेद तेईस में कही गई है। अनुच्छेद तेईस एक के अनुसार मनुष्य के क्रय विक्रय और बेगार यानी कि ज़बरदस्ती से, बेगार का मतलब होता है ज़बरदस्ती आप उनको काम करवाना। अक्सर बड़े-बड़े घरों के लोग जो बहुत ज़्यादा रिच हैं, बहुत ज़्यादा ही रिच हैं, तो उनके यहाँ देखिए नौकर जो लगे रहते हैं उसमें ज़्यादातर बच्चे रहते हैं। गाड़ी साफ़ करते हुए उनके बच्चे मिलते हैं, पानी डालते हुए उनके बच्चे मिलते हैं, फूलों को, बहुत सारी चीज़ उनके यहाँ बच्चों को रखा जाता है। तो क्या वो, वो एक बाल श्रम है, ठीक है। आर्थिक स्थिति उनकी ख़राब है इसलिए आप उनको ये काम करवाते हैं लोग जो बहुत ज़्यादा ही रिच हैं, ठीक है। पर रोक लगा दी गई, इन सब चीज़ों पर रोक लगाई गई है, जिसका उल्लंघन विधि के अनुसार दंडनीय अपराध है। अगर इसका कोई उल्लंघन कर रहा है तो एक दंडनीय अपराध है, ठीक है। ये बातें आपको अनुच्छेद तेईस में कही गई हैं। आगे चलें, देखते हैं। ये संरक्षण की बात है। आप अगर अपराध कर रहे हैं वो लोग, आप उनको दंड दोगे तो वो अपराध धीरे धीरे करके एक ना एक दिन तो बंद ही हो जाएगा। तो संरक्षण दिया गया कि नहीं, बच्चों को संरक्षण प्रोवाइड किया गया कि नहीं किया गया, ठीक है। इसी संबंध में कई व्यवस्था एक का महत्वपूर्ण इस चीज़ के लिए अपवाद भी यह है कि राज्य सार्वजनिक उद्देश्य से अगर कोई सार्वजनिक उद्देश्य का काम चल रहा है या कोई निर्माण है, कोई भी चीज़ चल रही है या कुछ करवाना या कोई चीज़ आयोजित करवानी है, एक भव्य समारोह टाइप से कुछ करवाना है, तो वहाँ पे आप जो है इस श्रम की जो बात कही गई है कि बच्चों को आप नहीं यूज़ कर सकते हैं, काम में नहीं लगा सकते हैं, एक दंडनीय अपराध दिया जाएगा, तो वहाँ पर ये चीज़ नहीं लागू होती। अगर सरकार इस चीज़ को कुछ सार्वजनिक करवाना चाहती है तो उसमें बच्चे से बूढ़े लेके सभी इन्वॉल्व होंगे, मतलब खुशी खुशी इन्वॉल्व होंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा करते समय राज नागरिकों के बीच धर्म, मूल, वंश, जाति, वर्ण, सामाजिक स्तर के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करे। जैसे होता है ना कि किसी के घर में शादियाँ पड़ी या कोई फंक्शन पड़ा, और सबसे अच्छी बात, बहुत सारे त्यौहार पड़ते हैं, मुस्लिम हो या हिंदू धर्म की जात के लोग, सबके यहाँ कोई नहीं, उनके यहाँ शादियाँ पड़ती हैं, हम लोग के यहाँ भी तो कोई नहीं, या हम लोग के यहाँ महाभागवत पड़ता है, तो छोटा बच्चा बड़ा सब कुछ सब खुशी मग्न है, तो सब सब मिल मतलब कोई भी चीज़ पड़ती है तो सारे लोग मिलकर काम करते हैं ना, बच्चा हो, छोटा हो, बड़ा हो, बुजुर्ग हो, कुछ भी हो। तो वही चीज़ है कि कोई चीज़ अगर बड़े समारोह के रूप में कुछ आयोजित करवानी है तो ये नहीं देखा जाएगा कि बच्चे हैं तो उनसे आप काम मत करो वरना दंड मिलेगा, जी नहीं, तब सर, सरकार उनको यूज़ मतलब उनका प्रयोग ले सकती है। तो यही बात आपको समझाई जा रही है, ठीक है।
आगे चलें, देखते हैं आर्टिकल 24 क्या है यह समझते हैं। ये भी आर्टिकल संरक्षण में आ जाएगा। 14 वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को किसी कारखाने या खदान में काम करने के लिए या किसी अन्य खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जाएगा। खदान में, कारखानों में, अक्सर बच्चों को ईंट के भट्टों में और भी बहुत जैसे सीमेंट का उद्योग रहता है, वहाँ पर छोटी छोटी इंडस्ट्रियाँ रहती हैं जहाँ पे सामान पैक होना है, झिल्ली बननी है और जहाँ पे गत्ते वत्ते का सामान बनना है। ये जो वो आते हैं डिस्पोजल आते हैं, आती है ना ग्लास आती है निमंत्रण वाले प्लास्टिक के डिस्पोजल ग्लास तो मैंने देखा है। तो ये बस वहाँ पे छोटे छोटे बच्चे लगे रहते हैं। और स्टील का जहाँ उद्योग होता है वहाँ पे ये मतलब बर्तन को साफ़ करना, बर्तन जिस तरह बनता है, ये कटोरी ग्लास वगैरह जो बनते हैं इनको साफ़ किया जाता है कपड़े से, फिर समेट कर वहाँ पर बच्चों को लगाया जाता है। जहाँ पे बच्चों को हार्म ना हो, मतलब चोट ना लगे, उनको कोई मरने जीने का कोई खतरा ना हो, लेकिन उनसे ऐसे छोटे छोटे काम करवाए जाते हैं। तो ये सब भी एक दंडनीय अपराध है। अगर कुछ 14 साल से कम है उसको अगर आपने लगवाया है तो आपको दंड मिलेगा, जुर्माना भी भरना पड़ेगा, ठीक है। ये सारी बातें हैं, ध्यान से सुनिएगा, समझते हुए चलिए। फिर देखिए ऐसे बाल नियोजन अधिनियम है जो 1938 है, बस थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा, ये आपको प्रश्न बन जाएगा ऑब्जेक्टिव में, इसलिए मैंने लिया है। ये क्या है इससे रिलेटेड बातें नहीं, बस सब में यही है कि उनसे काम नहीं करवाना है, दंड मिलेगा, यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। 1938 का डेट था। बाल श्रम अधिनियम का 1986 है, भारतीय कारखाना अधिनियम 1948 है, शिशु अधिनियम 1961 है। ये आपको चारों नाम याद रखने होंगे, उनकी डेट के साथ याद रखना होगा, इसीलिए मैंने इसको हाईलाइट करते हुए अलग कलर से लिया हुआ है, ठीक है। चलिए कुछ बातें और देख लेते हैं। फिर यहाँ पर है दिया है 1992 के अधिनियम 34 द्वारा, 1992 के अधिनियम 34 के द्वारा विकलांग बच्चों को प्रशिक्षण देने के लिए बनाया गया है। पाठ्यक्रम और तकनीक को मानकीकृत करने का प्रावधान, जो विकलांग बच्चे हैं उनके लिए थोड़े प्रावधान और दिए जाते हैं, उनको थोड़ा और मदद की जाती है, थोड़ा और सपोर्ट की, क्योंकि विकलांगता है उनकी तो उसके लिए उनको प्रिविलेज देना बहुत ज़रूरी है। उनकी वैल्यू करना, उनको सम्मान देना, उनके पाठ्यक्रम के लिए उनकी मदद करना, ये सारी चीज़ों का भी प्रावधान राज्य सरकार देती है, ठीक है। फिर यहाँ पे कुछ बातें और हैं, ये भी समझते हैं। भारत का संविधान छियासीवां संविधान था, अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था एटी सिक्स्थ का, अधिनियम 2002 के खंड 3 में अनुच्छेद 21 के अंतर्गत 21 ए का एक नया आर्टिकल जोड़ा गया था। 21 तो पहले से था, उसमें 21 ए को जोड़ा गया, जिसमें 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का एक मौलिक अधिकार बना दिया गया था, ठीक है। बात तो आप समझिएगा, 21 ए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत क्वेश्चन अराइज होता है, इस बात के लिए ध्यान रखिएगा। और एटी सिक्स संशोधन था, इस बात को ध्यान रखना है। 2002 अधिनियम था, ये ध्यान रखना है, ठीक है। कोई भी गलती इन सब टॉपिक्स में आप सब नहीं करेंगे, मैं उम्मीद आप सभी से कर सकती हूँ, ठीक है। ठीक है, आज की यह क्लास यहीं तक। हम इसके आगे आपका एक टॉपिक है निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम, right to free and compulsory education for the child act 2009।
हम इन सब चीज़ों के बारे में नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। आज की यह क्लास मैं यहीं तक करती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आज आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। चलिए एक बार फटाफट रिकॉल करते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शिक्षा के सार्वजनिकरण हेतु बाल अधिकारों की घोषणा, आपने ये टॉपिक मेरे साथ पूरा कंप्लीट किया। इसके उपज में मैंने आपको अच्छे से अच्छे कोशिश की है कि पूरा अच्छे से समझाया, नौ पॉइंट मैंने आपसे दिए। फिर दूसरा आज का पॉइंट था राष्ट्रीय बाल नीति national children policy कब लागू हुई भारत सरकार के द्वारा। फिर उसमें जो पॉइंट्स थे वो मैंने आपको टोटल तेरह पॉइंट मैंने आपसे शेयर किए, मैंने तेरह बातें आपसे शेयर की। फिर है बाल अधिकार के संरक्षण संबंधी मैंने आपको दो प्रावधान भी बताए, तेईस और चौबीस, जो आपके सिलेबस में दिया गया था। ठीक है, यहीं तक हमने आज क्लास को पूरा अच्छे से किया है। कुछ अधिनियम के बारे में मैंने आपको नाम और उनकी डेट बताई है, ये आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी, समझ में आएगा, आपको आज नई चीज़ें जानने को मिलेगी। अगर अच्छा लगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए। जाते जाते एक कमेंट मेरे लिए ज़रूर करते हुए जाइएगा कि आपको यह क्लास कैसी लगी। हम नेक्स्ट क्लास में फिर नए टॉपिक के साथ दोबारा मिलेंगे कल सुबह दस बजे। तब तक के लिए take care and always keep smiling.